क्या washable condoms या reusable condoms या जिनको लोग क्रिस्टल ड्रैगन कॉन्डम्स भी बुलाते हैं, क्या उनका इस्तेमाल करना चाहिए? आज हम इसी बारे में बात करेंगे। नमस्कार, मैं हूं आपका सेक्सोलॉजिस्ट दीपक अरोड़ा। हमारे क्लिनिक्स दिल्ली और चंडीगढ़ दोनों जगह पे हैं। उसके अलावा हमारी वेबसाइट draroras.com के थ्रू हम ऑनलाइन कंसल्टेशन भी प्रोवाइड करते हैं, ताकि आप घर बैठे बैठे हमारे ऑनलाइन कंसल्टेशन के थ्रू हमारे प्रोफेशनल टीम की मदद लेके अपनी सेक्स लाइफ को और बेहतरीन बना सकें। और अब तो आपका ये भाई हर शुक्रवार रात को 9 बजे आपके साथ YouTube live पे भी जुड़ने लग गया है, ताकि आपके जितने भी सवाल हों आपकी सेक्स समस्याओं को लेके अपनी सेक्स लाइफ को बेहतरीन बनाने के लिए उन सभी सवालों का जवाब वहीं के वहीं YouTube live के सेशंस में लाइव वक्त उसी टाइम पे जवाब दे सकें। चलिए आज के टॉपिक को लेके हम आगे बढ़ते हैं। क्या ये जो रीयूजेबल कॉन्डम्स या जिनको washable condoms भी कहते हैं या क्रिस्टल ड्रैगन कंडोम के नाम से बिकते हैं, ऑनलाइन ऑफलाइन दुकानों पे बहुत जगह मिल रहे हैं, क्या उनका इस्तेमाल करना चाहिए? तो इन my opinion मैं हमेशा ये कहता हूँ हरगिज़ नहीं करना चाहिए। Because condoms के दो तीन तरीके होते हैं या दो तीन रीजंस होते हैं जिनके कारण हम इस्तेमाल करते हैं। सबसे पहला रीज़न तो ये होता है कि हम STDs और STIs से अपने आप को और अपने साथी को बचाने के लिए उसका इस्तेमाल करना चाहते हैं। जब आप reusable condom इस्तेमाल करते हैं तो जब आप उसको साबुन पानी से वॉश करेंगे, सुखाएंगे, वो पूरे तरीके 100% बैक्टीरिया फ्री, इन्फेक्शन फ्री, किसी भी तरीके की ऐसी बीमारियों को नहीं कैरी कर रहा होगा, ऐसा कुछ गारंटी नहीं हो सकती है। जो एक आपने सील्ड कॉन्डम खरीदा, एक ब्रांडेड कंपनी का सील्ड कॉन्डम खरीदा, सिंगल टाइम यूज वाला, और वो पूरे तरीके फ्रेश है, स्टरलाइज्ड है, किसी तरीके के उसके थ्रू बीमारियां आने के चांसेस नहीं होंगे। उसके मुकाबले में अगर आप इस washable condom को आप बात करेंगे तो ये पूरे तरीके कभी स्टरलाइज्ड वाली पोजीशन में नहीं आएगा। पहला मकसद तो ये था कि STDs और STI से बचने के लिए। So in my opinion I don't stand in favour of that. दूसरा मकसद होता है कि प्रेगनेंसी ना हो। फाइन, आपने एक कॉन्डम को पीनिस पे चढ़ाया, उसको हर बार वॉश भी कर लिया, उसके अंदर वीर्य रह जाता है तो आपके पार्टनर, फीमेल पार्टनर की बॉडी के अंदर वो वीर्य नहीं गया तो वो कंसीव नहीं करेंगी। मगर फिर भी ये जो अभी हमने बात करी कि पूरा स्टरलाइज नहीं होगा, पूरे तरीके उतना क्लीन नहीं हो सकता, सो इन्फेक्शन के चांसेस होने के बहुत बहुत ज़्यादा हाई चांसेस होंगे। सो उसके लिए भी ये गलत हो जाता है। और तीसरी बात क्या आती है, इसके ऊपर जो डॉट्स या रिंग जो बने होते हैं वो ज़रूरत से ज़्यादा बड़े हैं। अभी उनके पीछे इतनी साइंटिफिक स्टडीज़ नहीं हुई है जो ये क्रिस्टल ड्रैगन कॉन्डम्स के अंदर इनके ऊपर जो डॉट्स या दाने उभरे हुए या कुछ तीखी शेप के बीच में आने लग गए। होता भले ही सॉफ्ट लेटेक्स है, मगर इनका उभार और इनके ये साइज़ जो है ज़रूरत से ज़्यादा बड़ा होता है। जितनी आज तक स्टडीज़ हुई हैं उसके अकॉर्डिंगली ये बहुत ज़्यादा बड़ा है, तो आपके फीमेल पार्टनर को ये अच्छा फील करवाने के बजाय ये अनप्लेजेंट, अनकंफर्टेबल या दर्द भी फील करवा सकता है। और इसके बारे में सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात ये, अभी ये जो प्रोडक्ट्स आ रहे हैं इनके कोई स्टैंडर्ड अच्छे ब्रांड्स नहीं है कि आप उस लेटेक्स की असली क्वालिटी पे भरोसा कर सको। So in my opinion I don't stand in favour of all these kind of products. अगर आप ऐसा कुछ इस्तेमाल करते हैं तो आपको देखना ही आप अपने रिस्क पे पूरे तरीके इस्तेमाल कर रहे हैं। In my opinion you should stop using this. और अगर आप ऐसा सोच रहे हैं कि आपको ऐसा इस्तेमाल करना है, सो मैं तो यही कहूँगा कि इनसे दूर रहिए। कॉन्डम बनाने वाले असली प्लेयर्स पूरी दुनिया में बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स ऐसे खड़े हैं। मैं किसी ब्रांड का, स्पेसिफिक ब्रांड का फेवर या उसके खिलाफ ऐसा कुछ कभी नहीं करता होता हूँ। सो मैं किसी कॉन्डम ब्रांड का नाम नहीं ले रहा हूँ, बट कॉन्डम बनाने वाले वो जो असली प्लेयर्स खड़े हैं मार्केट में, उन्होंने बहुत R&Ds करी हैं और उसके बाद वो प्रोडक्ट लेके आए हैं। उनके पास भी बहुत सारी वैरायटीज़ हैं। तो ये जो नए नए पैसा बनाने के लिए कंपनीज मार्केट में चीज़ें फेंकती हैं, इनसे अपने आप को बचाइए। अपनी सेक्स लाइफ को पूरे तरीके तंदुरुस्ती से जीने के लिए आपको अपने अक्ल का इस्तेमाल भी करना है कि जिस चीज़ों को मैं यूज़ कर रहा हूँ सिर्फ ये सोच के कि वो कमली दीवानी मेरे पीछे घूमने लग जाएंगी या बस मुझे ही याद करेंगे, एक बार इससे कर लिया, भाई ऐसे फालतू की बातों से बाहर निकलिए। आपकी और आपके साथी की दोनों की पूरे तरीके तंदुरुस्ती सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। So in my opinion, I am again saying I don't stand in favour of all these kind of condoms. अच्छे ब्रांड का किसी भी तरीके का जो भी कॉन्डम आपको इस्तेमाल करना है, हाँ एक बात हमेशा कहता हूँ, जो कॉन्डम स्पेशली प्रीमेच्योर इजैकुलेशन के लिए आते हैं उनको तो मैं खुद हमेशा इनकार करता हूँ, because उससे आपका प्रीमेच्योर इजैकुलेशन का हल नहीं होता, वो शॉर्ट टर्म के लिए आप डिले करते हैं। बाकी कोई भी कॉन्डम आप इस्तेमाल अच्छे ब्रांड का कोई भी कीजिए, अपनी सेक्स लाइफ को बेहतरीन तरीके जिए, मगर ऐसी चीज़ों से दूर रहिए। Keep enjoying great sex life.